हेलो एवरीवन, तो आज है 14 फरवरी और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक बार इसे कमेंट सेक्शन में जय हिंद लिख दीजिए, क्योंकि आज ही के दिन पुलवामा अटैक हुआ था, तो उन वीर शहीदों के लिए एक बार इसे कमेंट सेक्शन में जय हिंद तो ज़रूर बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन को। तो ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। और आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड क्या रहने वाला है। तो फर्स्ट वर्ड की बात करें तो फर्स्ट वर्ड है रिकॉन्साइल्ड। क्या है? रिकॉन्साइल्ड, जो एक वर्ब है। तो वर्ड के साथ साथ हम लोग देखेंगे कि ये क्या है, ठीक है, मतलब कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। तो यहाँ पे इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच का बात करें तो ये क्या हो गया, वर्ब हो गया, ठीक है। तो आइए जानते हैं इसका मीनिंग क्या होगा। इसका मीनिंग होगा रिस्टोर फ्रेंडली रिलेशन बिटवीन, यानी कि किसी के बीच में अगर जो फ्रेंडली रिलेशन है, जो मतलब संबंध है, दोस्ताना संबंध, उसको क्या करना, रिस्टोर करना। यानी कि मान लीजिए कि कभी कभी क्या होता है कि दोस्तों से थोड़ा बहुत नोकझोंक हो जाता है, तो फिर से क्या करना कि वो उस दोस्ती को कायम रखना, तो उसको रिकॉन्साइल्ड बोलेंगे। क्या बोलेंगे? रिकॉन्साइल्ड बोलेंगे, जिसका मीनिंग होता है स्वीकार करना। क्या होता है? स्वीकार करना। अगर सिनोनिम्स की बात कर ले तो कोऑर्डिनेट हो जाएगा, इंटीग्रेट हो जाएगा, कंबाइन हो जाएगा, ठीक है, हार्मोनाइज हो जाएगा। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो क्या क्या है, कोऑर्डिनेट हो गया, इंटीग्रेट हो गया, कंबाइन हो गया या फिर हार्मोनाइज हो गया। तो देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मतलब क्या है, यहाँ पे फ्रेंडशिप रिलेशन फिर से बढ़ाने, बनाने के लिए क्या कर रहे हैं, ये एक दूसरे के लिए हाथ थामे हुए हैं और एक दूसरे की तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं। तो वर्ड क्या हो गया, रिकॉन्साइल हो गया, ठीक है। रिकॉन्साइल जो एक वर्ब है जिसका मीनिंग क्या होता है, रिस्टोर फ्रेंडली रिलेशन बिटवीन, यानी कि स्वीकार करना, दोस्ती का जो मान लीजिए प्रस्ताव कोई दिया तो उसको क्या करना है, एक्सेप्ट करना। क्या करना, एक्सेप्ट करना, ठीक है। तो I hope आप नोट कर रहे होंगे जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है। अगर नोट नहीं कर रहे हैं तो इसको नोट करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। नोट करने से क्या होगा कि चीज़ें जल्दी से याद हो जाएगी। और अगर आप इस वर्ड, कोई भी वर्ड यहाँ अगर जो कराया जा रहा है कवर, उससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पता हो, लाइक उसका सिनोनिम्स वगैरह, तो आप क्या कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ताकि देखिए इससे क्या होगा कि आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। सेल्फ कॉन्फिडेंस क्या होगा, इंक्रीज होगा। आपको पता चलेगा कि हाँ मतलब मुझे ये वर्ड ऑलरेडी पता था। तो आइए देखते हैं अगला वर्ड। अगला वर्ड है अप्रोप्रिएट। अप्रोप्रिएट की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। ये क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है सुटेबल और प्रॉपर इन the circumstances. कोई चीज़ जो क्या हो, सुटेबल हो, ठीक है, यानी कि प्रॉपर हो किसी मतलब सिचुएशन के लिए। सुटेबल मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ उसमें सूट कर रहा हो या प्रॉपर हो, सही हो कोई किसी भी सर्कमस्टांसेस के लिए, ठीक है, तो उसको अप्रोप्रिएट बोला जाता है। क्या बोला जाता है, अप्रोप्रिएट बोला जाता है, यानी कि उचित। इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, क्या हो जाएगा, उचित, ठीक है। अगर इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो सिनोनिम्स इसका क्या हो जाएगा, सुटेबल हो जाएगा, प्रॉपर हो जाएगा, फिटिंग हो जाएगा या फिर रेलिवेंट हो जाएगा। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो वर्ड क्या है, अप्रोप्रिएट है, जो क्या है एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग क्या होता है, उचित, मतलब कोई चीज़ जो क्या हो सूटेबल हो, प्रॉपर हो, तो सूटेबल, प्रॉपर, फिटिंग, रेलिवेंट क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको वर्ड समझ में आ रहा होगा। तो सेशन को लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला वर्ड है रिट्रेटेड। तो आप देख रहे होंगे अगर आप हमेशा सेशन लगाते हैं तो पिछले काफ़ी टाइम से वर्ड क्या है ये रिपीट हो रहा है, यानी कि काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। अगर आप अभी तक याद नहीं कर पाए हैं इसको तो जल्दी से याद कर लीजिए इसको, ठीक है। रिट्रेटेड, रिट्रेटेड की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है से समथिंग अगेन और a number of time, typically for emphasizes और क्लैरिटी। मतलब क्लैरिटी या जोर डालने के लिए किसी चीज़ को क्या करना, बार बार दोहराना, ठीक है। अगेन एंड अगेन उसको क्या करना, दोहराना, ठीक है। यानी कि दोहराना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, क्या हो जाएगा, दोहराना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात कर ले तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, तो रिपीट हो जाएगा, रीस्टेट हो जाएगा, रिटेल हो जाएगा या फिर इटरेट हो जाएगा। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। ये पिक्चर आप देख सकते हैं, पिक्चर यहाँ पे काफ़ी रेलिवेंट लगाया जाता है ताकि आप वर्ड को समझ पाए। ये क्या है, ये पिक्चर शो कर रहा है कि मतलब कोई चीज़ जो बार बार रिपीट कर रहा है, ठीक है। ये रिपीट का पिक्चर दिखा रहा है। जैसे मान लीजिए कि आप किसी जगह पर ऐसे जा रहे हैं, ठीक है, तो ये एरो दिखा रहा है, फिर वापस इस पर आ रहा है, यानी यही प्रोसेस आप क्या कर रहे हैं, लगातार कंटिन्यू कर रहे हैं, यानी कि रिट्रेट, यानी कि दोहरा रहे हैं। तो कोई चीज़ आप एक बार बोल दिए फिर उसको बार बार बोलते हैं। देखिए क्या होता है, हम लोग दोहराते हैं किस लिए, जब कुछ याद करते हैं। जैसे बचपन में हम लोग ए बी सी डी वगैरह याद करते थे, अल्फ़ाबेट, तो क्या करते थे उसको बार बार रिपीट करते थे। और आज ऐसा है कि हम उसको कभी मतलब मरते दम तक नहीं भूल पाएंगे। तो चीज़ें जब आप बार बार रिपीट करेंगे वो क्या होगा, हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो इसलिए हम आपको बोलते हैं कि जो हम आप मतलब होमवर्क में कि जो भी वर्ड सीख रहे हैं उसे सेंटेंस बनाइए, वर्ड को यूटिलाइज कीजिए डेली लाइफ में। जहाँ आप हिंदी वर्ड यूज कर रहे हैं उसका अगर आपको इंग्लिश पता चल गया तो आप वो बोलिए ना अपने दोस्तों से, क्योंकि क्या होगा वो बार बार आप रिपीट करेंगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड क्या है, पोज्ड। पोज्ड एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है प्रेजेंट और कंस्टिट्यूट ए प्रॉब्लम और डेंजर, यानी कि कोई एक समस्या है या फिर कोई मतलब खतरा आने वाला है उसको क्या करना, प्रेजेंट करना, प्रेजेंट करना या कॉन्स्टिट्यूट करना, यानी कि इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, उत्पन्न करना, ठीक है। उसका क्या हो जाएगा हिंदी मीनिंग, उत्पन्न करना, कोई एक प्रॉब्लम या फिर कोई डेंजर मतलब खतरा वाला काम कर देना, ठीक है। तो पोज्ड मतलब क्या हो गया, उत्पन्न। सिनोनिम्स की अगर बात कर ले तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, तो कॉन्स्टिट्यूट हो जाएगा, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूट हो जाएगा, प्रेजेंट हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा या फिर कॉज हो जाएगा। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। यहाँ पे दूसरा वाला पोज का पिक्चर है जो हम लोग पोज बनाते हैं कब, जब सेल्फी वगैरह लेते हैं तो वो वाला। तो इस पोज का मीनिंग क्या होता है, उत्पन्न करना। क्या होता है, उत्पन्न करना। कॉन्स्टिट्यूट, प्रेजेंट, क्रिएट, कॉज, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे।
अगले वर्ड की बात करें तो अगला वर्ड है सैंक्शनड। क्या है? सैंक्शनड। सैंक्शनड एक वर्ब है। सैंक्शनड क्या है? एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है ऑफिशियल परमिशन टू do और चेंज समथिंग। मतलब जो ऑफिशियल परमिशन किसी को मिल जाए, अनुमति मिल जाता है किसी चीज़ को चेंज करने के लिए या उसको करने के लिए, तो उसको क्या बोलेंगे? सैंक्शन बोलेंगे, यानी कि मंजूरी। आपको मंजूरी मिल गया या आप ये काम कर सकते हैं ऑफिशियली, ठीक है। अगर इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? तो रिवार्ड हो जाएगा, और क्या हो सकता है? तो अलाउ हो सकता है, परमिट, परमिशन या फिर अप्रूव। ये सब क्या हो जाएंगे? तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर में अप्रूव्ड का दिखाया गया है। जैसे मान लीजिए कि हम लोग क्या करते हैं, किसी चीज़ के लिए अप्लाई करते हैं तो वो कुछ टाइम के लिए पेंडिंग में रहता है, क्योंकि आपका फील्ड वेरिफिकेशन वगैरह होता है और बाद में जब वेरीफाई हो जाता है वो तो वहाँ से सैंक्शन कर दिया जाता है। क्या कर देता है? सैंक्शन कर दिया जाता है, यानी कि अलाउ किया जा कर दिया जाता है या फिर अप्रूव कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया, एक दूसरे के सिनोनिम्स हो गए। होमवर्क का तो अभी आपको बता ही दिए। होमवर्क में क्या करना है आपको, वर्ड से सेंटेंस बनाना है। क्या करना है? सेंटेंस बनाना है, ठीक है। और सेंटेंस बना के करना है क्या है कि उसको कमेंट करना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो देखिए क्या हुआ, एक तो आप वर्ड के बारे में सोचे, उससे सेंटेंस बनाए, और तीसरा काम क्या किया, उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट किए। तो जब ये प्रोसेस आप करेंगे तो इतने टाइम में वो वर्ड आपको अच्छे से क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? याद हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम आपको बोलते हैं कि ये काम आप खुद से कीजिए और इसके लिए आप चाहे तो किसी भी चीज़ का हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि अभी आपके पास मौका है। एक बार इसे एग्जाम में आप चले जाएंगे तो वहाँ पे तो आप किसी का हेल्प नहीं ले सकते हैं, वहाँ पे वही काम आएगा जो आप पढ़े होंगे, सीखे होंगे, जो आपको याद होगा। तो अभी से मेहनत कीजिए और मेहनत करेंगे तभी जाके आप अपने लाइफ में जो बनना चाहते हैं, जिस गोल को अचीव करना चाहते हैं, वो कर पाएंगे। नेक्स्ट वर्ड है क्रम्बल्ड। क्रम्बल्ड की बात करें तो एक वर्ब है। ये क्या है? एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है ब्रेक और fall apart into small fragment specially as a part of a process और डिटेरिएशन। मतलब किसी चीज़ को तोड़ देना बहुत सारे पार्ट में, छोटे छोटे टुकड़ों में, तो उसको क्या बोलेंगे? क्रम्बल्ड बोलेंगे। यानी कि इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? टुकड़े करना। क्या हो जाएगा? टुकड़े करना। जैसे मान लीजिए कि जब घर वगैरह टूटता है, पुराना घर नया घर बनाने के लिए, तो क्या होता है, वो एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है। उसका जो ब्रिक्स होता है, ईंट वगैरह, उसको अलग अलग कर दिया जाता है। सिनोनिम्स की अगर बात कर ले तो डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। देखिए इंटीग्रेट मतलब होता है किसी चीज़ को जोड़ना, तो डिसइंटीग्रेट मतलब क्या हो जाएगा? किसी चीज़ को तोड़ना, अलग अलग कर देना। फ्रेगमेंट, फॉल टू पीसेस या फिर डीके, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वही एग्जांपल जो आपको दिए उसका यहाँ, यहाँ पे पिक्चर भी दिखा दिए कि जब भूकंप वगैरह आता है, जैसे अभी आप तुर्की में देखे थे कि बहुत ज़्यादा भूकंप आया और वहाँ पे सारे चीज़ क्या हो गए, टुकड़े टुकड़े हो गए, मतलब जो भी बिल्डिंग वगैरह थे वो सब टूट टाट गए। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है लॉब्ड। क्या है? लॉब्ड।
लॉब्ड एक वर्ब है। लॉब्ड क्या है? एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है थ्रो और हिट ए बॉल और missile in a high arc. मतलब किस हिट थ्रो करना, फेंकना, ठीक है, चाहे या हिट करना, किसी चीज़ पे मारना, चाहे या तो बॉल हो गया या फिर मिसाइल हो गया। जैसे मान लीजिए मिसाइल कौन दागता है, जिसके जिसके पास मिसाइल होगा, जैसे एयर फोर्सेस हो गई, आर्मी हो गई, हम लोग तो बॉल ही थ्रो कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम लोग जब क्रिकेट खेलते हैं तो जो विकेट होता है इस पर क्या करना होता है, जब रन जब जब कोई बंदा रन लेता है हम लोग क्या करते हैं, कहीं भी इधर फील्डिंग कर रहे हैं, यहाँ से क्या करते हैं, बॉल को थ्रो करते हैं ताकि उसको रन आउट कर पाए। तो थ्रो मतलब क्या हुआ कि किसी चीज़ को हिट करना, ठीक है, क्या करना, हिट करना या थ्रो करना, ठीक है। अगर इसके हिंदी मीनिंग की बात करें तो फेंका, क्या हो गया, फेंका। तो थ्रो मतलब क्या होता है, फेंकना किसी चीज़ को। सिनोनिम्स की बात कर ले तो थ्रो हो गया, टॉस हो गया, प्लेइंग हो गया या फिर पिच हो जाएगा। पिच मतलब ये सब क्या होगा, एक दूसरे के सिनोनिम्स हो गए जिनका मीनिंग क्या होता है कि फेंकना, क्या होता है, फेंकना, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बच्चा क्या कर रहा है, बॉल फेंक रहा है, क्या कर रहा है, बॉल को थ्रो कर रहा है, यानी कि लॉब्ड कर रहा है, ठीक है। तो लॉब्ड मतलब समझ में आ गया कि क्या होता है कि फेंकना किसी चीज़ को या हिट करना। अगला वर्ड है ब्रिज। ब्रिज क्या है, एक वर्ब है। ब्रिज एक क्या है, वर्ब है जिसका मीनिंग होता है make a gap in and break through a wall, barrier और डिफेंस। मतलब किसी चीज़ में क्या करना, गैप बना देना, ठीक है। तो ब्रिज मतलब क्या हो गया, उल्लंघन, मतलब क्या किसी चीज़ को, को ब्रेक करना, उल्लंघन करना, कोई नियम हो गया या कुछ भी। जैसे मान लीजिए कि एक वॉल है तो जो बाउंड्री वगैरह ऐसे दे दिया गया, आपको इसी बाउंड्री के अंदर रहना है, तो इस बाउंड्री को आप क्रॉस करके कहीं जा रहे हैं, ठीक है, भाग रहे हैं या ठीक है, या किसी काम से ही भाग के जा रहे हैं, मतलब उल्लंघन करके उस नियम को, उस रूल को, उसको ब्रीच बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ब्रीच बोलेंगे, यानी कि उल्लंघन करना किसी नियम कानून का। सिनोनिम्स की बात करें तो क्रैक हो जाएगा, रिफ्ट हो जाएगा, रप्चर हो जाएगा या पर्चर हो जाएगा, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे लॉक का पिक्चर दिखाया गया, इसका इससे आप क्या सीख समझ रहे हैं, यही कि कोई मतलब कहीं पे एक लॉक लगाया गया है और आप उसको तोड़ के कुछ कर रहे हैं, ठीक है, उसको आप तोड़ के क्या कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, यानी कि उल्लंघन कर रहे हैं, किसी नियम कानून को तोड़ के उसका उल्लंघन कर रहे हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, टेंटेटिव। टेंटेटिव वर्ड आप मोस्टली जानते हैं कब सुन रहे होंगे, जब कोई एग्जाम का डेट वगैरह आता है तो वहाँ पे लिखा होता है टेंटेटिव डेट, ठीक है, टेंटेटिव डेट लिखा होता है, ठीक है, ठीक है, टेंटेटिव डेट मतलब मान लीजिए कि ऐसे आपको बता दिया जाता है, जब कोई वैकेंसीज वगैरह आती है, फॉर्म आप तो बहुत सारा फिल करते हैं, तो वहाँ पे फिक्स डेट नहीं बताया गया रहता। फिक्स्ड वही कुछ जैसे यूपीएससी हो गया तो वो अपना डेट फिक्स कर देता है, एसएससी वगैरह का तो चेंज होते रहता है, ठीक है। तो टेंटेटिव वही होता है जो फिक्स नहीं हो, मतलब उसमें कुछ भी परिवर्तन हो सकता है, जो टेम्प्रोरी डेट वगैरह हो। तो नॉट सर्टेन और फिक्स, मतलब कोई चीज़ जो क्या हो फिक्स नहीं हो, मतलब।
या निश्चित नहीं हो, अनिश्चित, ठीक है। तो टेंटेटिव मतलब अंदाजा, यानी कि अंदाज़ा लगा के, जैसे बहुत सारे वेबसाइट हो गए, जैसे मान लीजिए सरकारी रिजल्ट, सरकारी एग्जाम, जहाँ से हम लोग मतलब सर्च करके देखते हैं कि कौन सा वैकेंसी आया है, तो वहाँ पे जो डेट वगैरह दिया रहता है, लिखा रहता है एग्जाम डेट, लिखा रहता है ना कि एग्जाम डेट कब होगा, तो वहाँ पे टेंटेटिव डेट दिया रहता है, ठीक है, या फिर नहीं दिया रहता है, या फिर जब उनको पता होता है तो वो दे देते हैं। तो वो क्या हो गया, अंदाज़ा, यानी कि खुद वो अंदाज़ा लगा के उस तरह से बताते हैं कि हाँ इस दिन एग्जाम हो सकता है। तो प्रोविजनल, ठीक है, इसके सिनोनिम्स प्रोविजनल, अनकन्फर्म्ड, अनसेटल्ड या फिर इनडिफिनिट, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे, तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको टेंटेटिव वर्ड समझ में आ गया होगा। और पिक्चर की बात कर ले तो पिक्चर में यही बताया जा रहा है कि मान लीजिए कि कहीं ज़्यादा मान लीजिए गड्ढा हो, ठीक है, और आपको पता नहीं उसमें पानी भरा है तो थोड़ा ना पता होगा कि, कि उस वो गड्ढा है या नहीं, तो आप उसमें अंदाज़ा मतलब लगा सकते हैं कि हाँ ज़्यादा गड्ढा होगा या नहीं होगा, ठीक है, तो उसको टेंटेटिव बोल सकते हैं। अगला वर्ड है एक्सक्विसाइट। क्या है, एक्सक्विसाइट। एक्सक्विसाइट क्या है, एक एडजेक्टिव है, ये कि एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल एंड डेलिकेट। कोई चीज़ जो बहुत ज़्यादा सुंदर हो, ब्यूटीफुल है, खूबसूरत हो, उसको क्या बोलेंगे, एक्सक्विसाइट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एक्सक्विसाइट। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि मेरी एक्स क्या थी, एक्सक्विसाइट थी, ठीक है। इस तरह आप इसका उसको बाई ट्रिक याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ट्रिक कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो ऐसे ही हम आपको ट्रिक बताते रहते हैं जहाँ भी बनता है। तो बोल सकते हैं कि मेरी एक्स क्या थी, एक्सक्विसाइट थी, यानी कि बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल थी, खूबसूरत थी, ठीक है। तो उत्कृष्ट इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात कर ले तो एलिजेंट, ग्रेसफुल, मैग्निफिसेंट, एक्सेलेंट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप ये दृश्य देख सकते हैं, ये जो नज़ारा है, ठीक है, ये जो नज़ारा है वो कैसा है, काफ़ी ज़्यादा एक्सक्विसाइट है। क्या है, काफ़ी ज़्यादा एक्सक्विसाइट है, ठीक है। तो आप तो ट्रिक तो आपको पता ही चल गया कि मेरी एक्स क्या थी, एक्सक्विसाइट थी, यानी कि काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल थी। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेशन में कमेंट कर सकते हैं। तो जाते जाते एक बार इसे कमेंट सेशन में जय हिंद लिख दीजिए। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।